Everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel fashion design with Pradyut. आज के वीडियो पर मैं फिर से एक नए टॉपिक के ऊपर आ गया हूँ। तो आज का टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग एक टॉपिक है, वो है फैशन डिज़ाइनिंग रिलेटेड एक कोर्स जो है ज्वेलरी डिज़ाइनिंग। तो आज के वीडियो में मैं तुम लोगों से बात करने वाला हूँ कि one year diploma in jewellery designing. So ये कोर्स करने के लिए आपको फ़ीस कितना लगेगा, इंडिया के जो बेस्ट कॉलेजेस है और टॉप एंट्रेंस एग्ज़ाम कौन से है और क्या क्या सब्जेक्ट है, सिलेबस क्या क्या है और इस कोर्स करने के बाद आपका करियर में क्या क्या ऑप्शंस होगा, आप कौन से ब्रांड में अपना करियर आजमा सकते हो इस कोर्स करने के बाद। सो एवरीथिंग, सब कुछ के बारे में मैं डिस्कस करने वाला हूँ। So overall one year diploma in jewellery designing के बारे में आज के वीडियो में बताने वाला हूँ। So if you are new to the channel then subscribe to my channel and press the bell icon, ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो तुरंत नोटिफिकेशन बेल आपके पास पहुँचे। तो ज़्यादा बात ना करके चलते हैं वीडियो की तरफ। तो आप बात करते हैं ज्वेलरी डिज़ाइनिंग में Admission लेने के लिए आपकी एलिजिबिलिटी क्या हो सकता है। सो, मैंने तो टॉपिक बता ही दिया कि कोर्स का नाम ज्वेलरी डिज़ाइनिंग है जो वन Year Diploma है और इसमें Admission लेने के लिए आपका एलिजिबल कितना हो सकता है, आप कितना एलिजिबल आपको अप्रूव्ड होगा इस फील्ड में। सो uh, so, आपको टेन टू ट्वेल्व पास करना होगा किसी रिकॉग्नाइज्ड एजुकेशन बोर्ड से। और अगर आप इंडिया के बेस्ट कॉलेजेस में Admission लेना चाहते हो जैसे कि निफ्ट, पर्ल अकेडमी, सैम्बेस इंस्टीट्यूट, अगर आप इन इंस्टीट्यूट में Admission लेना चाहते हो तो आपको एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा। और इन इंस्टीट्यूट में आपको Diploma in Jewellery Designing में Admission के लेने के लिए आपको फोर्टी फाइव से फिफ्टी परसेंट मार्क्स होना चाहिए, तभी आप इस सब इस इंस्टीट्यूट में अप्रूव कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। और अगर एंट्रेंस एग्जाम के बारे में बोला जाए तो इंडिया में हर साल बहुत सारे एजुकेशन एंट्रेंस एग्जाम होता है, जिनमें डिज़ाइनिंग फील्ड में बहुत बहुत सारे एंट्रेंस एग्जाम होता है, जिनमें निफ्ट एंट्रेंस एग्जाम और Pearl Academy entrance exam, N I D entrance exam popular है। इनमें से निफ्ट और, और जो पर्ल अकेडमी एग्ज़ाम है और भी काफ़ी सारे एंट्रेंस एग्जाम है जो ज्वेलरी डिज़ाइनिंग के लिए आप टॉप कॉलेजेस में दे सकते हो। मैं आपको बताता हूँ लिस्ट देखकर, जैसे कि U C E E D entrance exam और C E E D entrance exam, ऐसे बहुत सारे एंट्रेंस एग्जाम है जिस एंट्रेंस एग्जाम देने के बाद आप ज्वेलरी डिज़ाइनिंग में इंडिया के टॉप कॉलेजेस में Admission ले सकते हो। एंड एंट्रेंस एग्जाम के बाद क्या क्या आता है आ, मैं आपको टॉप कॉलेजेस के बारे में बोल देता हूँ जहाँ जहाँ से आप ज्वेलरी डिज़ाइनिंग कर सकते हो। देखो, मैं सिर्फ इंडिया के जो टॉप कॉलेजेस है ज्वेलरी डिज़ाइनिंग के, मैं सिर्फ उन्हीं कॉलेज का नाम बता रहा हूँ। ऐसा नहीं कि आपको सिर्फ इन्हीं टॉप कॉलेजेस से ही आपको डिज़ाइनिंग ज्वेलरी डिज़ाइनिंग करना है। आप जो एवरेज कॉलेज है वहाँ से भी आप डिज़ाइनिंग कर सकते हो। आ, तो देखते हैं टॉप कॉलेजेस का नाम क्या है, जैसे कि निफ्ट दिल्ली बहुत ही पॉपुलर कॉलेज है, चाहे वो किसी भी कोर्स हो फैशन डिज़ाइनिंग का, और निफ्ट गुजरात, सैम्बेसिस इंस्टीट्यूट और जो बेंगालोर में JD institute of techno JD institute of technology जो बेंगालोर में मौजूद है वो भी काफ़ी पॉपुलर है ज्वेलरी डिज़ाइनिंग में। और भी डी आई ए नोएडा I I T C Mumbai and A A F T Raipur. ये जो सभी कॉलेजेस है, ये सभी इंडिया के जो टॉप कॉलेजेस जहाँ से आप, जहाँ से आप ज्वेलरी डिज़ाइनिंग कर सकते हो। और टॉप कॉलेजेस भी मैंने बता दिया। इसके बाद Fees, देखो Fees एक Directly नहीं बोला जा सकता कि किस कॉलेजेस में क्या Fees होगा। अगर आपको पर्टिकुलर किसी एक कॉलेजेस का Fees स्ट्रक्चर जानना है तो आप उस कॉलेज अथॉरिटी के कॉलेज पर कॉल करके आप डिटेल्स जान, डिटेल आप डिक्लेयर कर सकते हो उस कॉलेज पर कॉल करके। तो मैं एक एवरेज अप्रॉक्सीमेटली Fees बताता हूँ ज्वेलरी डिज़ाइनिंग में आपको 1.25 लाख से लेकर 7.25 लाख तक पे करना होता है। सेवन पॉइंट सिर्फ फाइव लाख, एक एक कॉलेजेस में अलग अलग Fees स्ट्रक्चर है। तो Fees structure total dependent which branch you are taking the course from. So मैंने Fees स्ट्रक्चर बता दिया। uh, उसके बाद आता है Subject. Jewellery designing में आपको कौन से Subject आपको पढ़ाया जाएगा, कौन से Subject के ऊपर आपको uh, सिखाया जाएगा, जैसे कि history of jewellery. Obviously history of jewellery आपको जानना ही पड़ेगा, because उसके अलावा आप ज्वेलरी डिज़ाइनिंग पर आगे नहीं बढ़ सकोगे। अगर आप, अगर आप हिस्ट्री ऑफ ज्वेलरी के बारे में नहीं जान सकोगे तो आप कैसे डिज़ाइनिंग करोगे। उसके बाद आता है history of art, C A D program जो कंप्यूटर के थ्रू होता है, डायमंड ग्राइंडिंग, कम्युनिकेशन स्किल। एक बात, कम्युनिकेशन स्किल बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हर एक प्रोफेशन में। तो हर एक प्रोफेशन में, हर एक प्रोफेशनल कोर्स में आपको कम्युनिकेशन स्किल सिखाया जाता है, जैसे कि ज्वेलरी डिज़ाइनिंग में भी वो है। उसके बाद आता है creation of rings, pendants, नेकले, necklace, accessories. सो ये क्रिएशन मतलब किस तरह से आप इन चीज़ों को क्रिएशन कर सकते हो, तैयार कर सकते हो क्रिएटिव माइंड से, वो इस Subject में आपको सिखाया जाता है। और भी ये रेंडरिंग, रेंडरिंग मतलब, आ, आ, पढ़ना, ज्वेलरी डिज़ाइनिंग के बारे में आपको बहुत कुछ सिखाया जाएगा, उनमें से एक Subject है। Basic designing creation, designing creation किस तरह से होता है वो आपको इस Subject में सिखाया जाएगा। सिर्फ मैंने कुछ चुनिंदा Subject के बारे में बताया, इसके अलावा बहुत सारे Subject है जो आपको ज्वेलरी डिज़ाइनिंग में आपको सिखाया जाता है। इसके बाद आता है जो आपको ज्वेलरी डिज़ाइनिंग आप कर, कर लिया, 1 Year Diploma in Jewellery Designing आप कर चुके हो, उसके बाद आपको कौन से प्रोफेशन में कौन से जॉब ऑप्शंस आपको मिलेगा, सो मैं वो बताऊंगा। आप बहुत सारे बुटीक पर काम, काम कर सकते हो, फैशन बुटीक पर आप रिटेल चेन्स बन सकते हो, आप टेलीविज़न एंड फिल्म इंडस्ट्री में अपना किस्मत आजमा सकते हो, आप फ्रीलांसिंग कर सकते हो, फ्रीलांसिंग ज्वेलरी डिज़ाइनर, उसके बाद आप ब्रांड मैनेजर बन सकते हो, जिम पॉलिशर बन सकते हो, तो बहुत सारे कुछ है। और भी आप खुद का बुटीक खोल सकते हो, खुद का ज्वेलरी शॉप खोल सकते हो, खुद डिज़ाइनिंग को क्रिएशन करके। अब बहुत कुछ ऑप्शन है आपके पास, बहुत सारे ऑप्शन, ऑप्शन है इस कोर्स करने के बाद। और ज्वेलरी डिज़ाइनिंग का शॉर्ट टाइम कोर्स भी है जो 1 ईयर्स के Diploma in Jewellery Designing है, सो आपको शॉर्ट टाइम में बहुत कुछ सीखने को मिल जाएगा। उसके बाद मैं आप लोगों को बताऊंगा कि पॉपुलर ब्रांड कौन से है जहाँ पर आप आफ्टर कोर्स आप इन, इन ब्रांड पर अपना किस्मत आजमा सकते हो, अपना करियर आजमा सकते हो। अगर आप खुद का कोई ब्रांड नहीं खोल रहे हो, खुद का कोई बुटीक नहीं खोल रहे हो, तो आप इन्हीं कंपनी में अपना आफ्टर कोर्स आप जॉब कर सकते हो। पर जॉब पाना टोटली डिपेंड करते हैं आपके स्किल के ऊपर, आपके क्रिएटिविटी के ऊपर।
सो, चलिए देखते हैं कौन सा वो ब्रांड है। जैसे कि Mantra, Kalyan jewellers, PC Chandra jewellers, Tanishq by Tata group और Gitanjali jewellers, Inter Gold India limited. इसके अलावा भी इंडिया में बहुत सारे ज्वेलरी डिज़ाइनिंग के बिगेस्ट बिगेस्ट ब्रांड है जहाँ पर आप आफ्टर कोर्स आप आजमा सकते हो अपना करियर। सो इन सभी ब्रांड में से अगर किसी भी ब्रांड में आप अप्रूव्ड हो गए सो समझो आपका करियर सेट हो गया, बिकॉज ये बहुत ही पॉपुलर ब्रांड है। आप अगर गूगल पर जाओगे इस ब्रांड के बारे में देखोगे तो बहुत अच्छा ब्रांड है ज्वेलरी डिज़ाइनिंग के ये सारे कंपनी। सो आज के वीडियो में मैंने डिटेल्स डिक्लेयर कर दिया कि ज्वेलरी डिज़ाइनिंग में एक कोर्स का नाम ही ज्वेलरी डिज़ाइनिंग है, उसमें फ़ीस क्या है, एलिजिबिलिटी क्या है, Admission प्रोसेस, सब कुछ के बारे में आज के वीडियो में मैंने बता दिया। और एक चीज़ बता देता हूँ कि बहुत सारे व्यूअर्स मुझे पूछते हैं कि आ, आ, कौन से कॉलेज में कितना फ़ीस स्ट्रक्चर होगा, कौन से कॉलेज में आ, अगर मैं जाऊंगा तो अच्छा रहेगा। ऐसे पर्टिकुलर कोई कॉलेज नहीं होता। मैंने आफ्टर ऑल जो वेस्ट बंगाल है, अगर वेस्ट बंगाल से कोई मुझे पूछ रहा है ये क्वेश्चन तो मैं उन लोगों के लिए बताऊंगा कि वेस्ट बंगाल में बहुत सारे कॉलेजेस हैं जिसके ऊपर मैंने वीडियो बनाया है। अगर आपको लगता है कि पर्टिकुलर इस कॉलेजेस में अगर आप Admission लेना चाहते हो तो आप वो वीडियो देखो और वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उस कॉलेज अथॉरिटी का कॉन्टैक्ट नंबर दे दिया है, तो आप उस कॉलेज कॉल करके आप जान सकते हो कि आ, किस तरह से आप आ, उस कॉलेज में ज्वेलरी डिज़ाइनिंग कर सकते हो, क्या उस कॉलेज में ज्वेलरी डिज़ाइनिंग का कोर्स है। आ, क्योंकि आ, इंडिया में बहुत सारे कॉलेजेस है। अगर मैंने सब कॉलेज का नाम इस वीडियो में लिया कि कौन सा कॉलेज में ज्वेलरी डिज़ाइनिंग होता है तो वीडियो बहुत ही लंबा हो जाता, इसीलिए मैंने कोई कॉलेज का नाम नहीं बताया। आ, इस कुछ चुनिंदा कॉलेज का नाम ही मैंने बताया, टॉप कॉलेजेस का नाम बताया। अगर आपको लगता है कि आपके लोकल एरिया में और आपको आपका स्टेट में जो कॉलेजेस है वहाँ पर आप ज्वेलरी डिज़ाइनिंग आप सीखोगे तो आप मुझे ज़रूर instagram पर मैसेज कर सकते हो। मेरा instagram आईडी है fashion design with Pradyut, आप वहाँ पर मुझे कांटेक्ट कर सकते हो। आप मुझे बता सकते हो कि कौन से कॉलेजेस में अगर आप Admission लेना चाहते हो ज्वेलरी डिज़ाइनिंग पे, मैं उस कॉलेज पर आ, आ, थोड़ा रिसर्च करके आपको बताऊंगा कि उस कॉलेज में ज्वेलरी डिज़ाइनिंग है क्या नहीं। आ, सो आज के वीडियो में इतना ही था। तो फिर मिलते हैं अगले कोई फैशन रिलेटेड वीडियो में। आपको अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो फिर मिलते हैं गाइस, बाय, टेक केयर।